कि या लोग इसको उपास उपर अच्छा और देखिये कोश्चिन का है पेला बात दियाएगे कि जी कोई ग्रूप है इसका जी का अच्छ आपके पास ग्रूप जो है वह 361 है तो करना क्या है उपको एक नॉर्मल सब ग्रूप हो जना है इसका जी का इसके साथ हो तो कैसे सोच है क्या थौट प्रोसस हो अभी आप लग एक्जाम देखे हैं यह होंगे चलिए तो सोचते हम लोग देखे है इसके साथ हो तो कैसे हम लोग सोच है पहले बात तो जो ग्रूप दिया ना यह बदमास सा यह आपको बदमास वाला देखे यह बदमास नंबर यह सब नंबर को देखे कुछ फील आना चाहिए 361 याद है बच्पन में आपको कभी हम लोग तो हिंदी में पहाड़ा बोलते थे हैं ना इसमें जो भी आप बोले है टेबल यह वह अलम जिंका जो बोले है 361 यह नजर आ रहा है किसे नंबर का आपको लगता है स्क्वाइर है क्यूब है कुछ दिखना आपको 361 हो गया आना 256 यह सब चीजे कुछ ऐसे हैं जो तुम रिकॉल होने चाहिए क्विक्टी लुकर दिस नंबर इस 19 का स्क्वाइर उस दिखा आपको कि हां यह 19 का स्क्वा अब यह सोचने में अगर आपका दो मिनिट लग गया तो फिर दिक्कत हो जागे सब कोश्चन एक सेकंड में दिखा आँ अंसर गेम कासम गेम मुए पर इस टैप के गुरूप के बारे में आपने पूरा स्टेडी करा है यह किस टैप का गुरूप हो गया इसका मतलब जी ज कैसे हो गया भाई साब जादू तो है नहीं मैथमेंटिक्स में यहां तो प्रूफ चलता है हाव ठीक है इसको प्रूफ कीज़ेगा अप करेंगा आपको फायदा होगा आपका सोचने का और इंट्रेस जगेगा मैथ में और अच्छा लगेगा इंदर से बहुत अच्छा ल में जाएगा जीका सजदड जिसका ओडर नैंटीन होगा अब यह भी क्यूं होगा प्राइम पी के पावर में गूर्फ का ओडर अगर इसको डिवाइट करता है तो यह सब गूरूप मिलता है तो यह सब चीज़े कहा साई इसको मुलता है साइलो थिरम तो जो सब्ग्रूप इसके होंगे वो नॉर्मल हो जाएंगे अब यह भी क्यों होगा इसलिए मैं वाई लिख रहा हूं ता क्या आप सोच हो है ना एड़ एंड सोचना इंप्रूटन था बनाना तो यह मैं एक सग्ड में अंसर लिक्के बनाना कोशन नहीं गेम ओवर था नैंटीन स्क्वार था अंसर लिक्के मैं जा सकता हूं बट सोचो एड़ एंड आपको सोचनाना चाहिए ठीक है तो यह एच नॉर्मल जब यह एच नॉर्मल हो गया अब मेरे को बताओ हम लोग कोशंट गूरूप का बातचित कर सकते हैं तो इस यह अबेलियन है कोशंट गूरूप या अबेलियन हो गया जरुवत नहीं है इसका हम लोग ऑड़र भी कैलकुलेट कर सकते हैं राइट अनाइट गूरूप है तो ओड़र अब जी बताओ मेरे को यह आ गया ओड़र अब जी बोले तो 19 का स्क्वाइर अपॉर 19 यह 90 और ही तो ओड़र अफेच के भी बराबर है अब एक चीज और रिकॉल करो आप लो ठीक है जगो को अब रहाई को अच्छा लगे अप उसे पढ़ रहा हो तो गर्भ हो आप लिके आप उसे पढ़ रहा हो ठीक है सो इफ जीज ग्रूप अब ऑडर पी जीज आइस अमोर्फिक तो जीज पी एनी ग्रूप ऑफ ओडर पी इस सेकलिक ठीक है बेसिकली यह मैं बोलना चाहर हूँ यहां पर हां पर क्या रहा है जो जीव it ऊच्छ मतलब यह है जया सो मॉव फट हो गया data to कि देह रहा हूं ठीक है so so this imply this quotient group is isomorphic to Z19 HB isomorphic so isomorphism is an equivalent relation so they are isomorphic so there exist such groups so the answer to this statement is come true भ्यानक वालट जबर जस्ट ऐसे जाना है। जिन स्टुडेंट से यह question नहीं बना होता है नहीं बनता है नहीं बनने का रिसन बहुत-स रहा होगा वह आपको मेरे से ज्यादा मुझे दैंसे क्यों नगर बना बका और आपको ज्यादा बहुतände जताओगा उसको कैसे ठीक करना चाहते हो उसको आप ठीक करना चाहते हैं या आपका decision होने चाहिए ऐसको का से ठीक कर ना यह भी आपका decision है ताकि आने ओला exam है उस में mistake ना करो जिए को से बन गया तो बहुत बड़ी mathematician हो गया या question आपसे नहीं बना तो आप एकदम गदे हो गया वो भी नहीं है आप अच्छे इंसान हो math सिखना चाहते हो लेकिन खोटी खोटी गल्दियों के वजह से आप सोच नहीं पाते हैं वो देखना है कि मेरे से यह चीज़ें कैसे हो और यह एक दिन में नहीं होता है इसके पीछे समय लगता है उसको ध्यान देजे उसको इंप्रूफ करने के कोशिस कीजिए उठ में अग तो मिलते हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में तता कब अपने लिहान रखें ओके टिक केर